आज दिल्ली के एमसीडी हाउस में चौथी बार मेयर चुनाव कराने की कोशिश की जाएगी। हमारे साथ हैं बीजेपी की मेयर कैंडिडेट रेखा गुप्ता। आप पहले कई बार आज तक से बातचीत करते वक्त दावा कर चुकी थी कि ऑल्डरमैन को वोटिंग का अधिकार है, आपकी पार्टी का अलग इंटरप्रिटेशन था, ये सारे आर्गुमेंट सुप्रीम कोर्ट में धराशायी हो गए। अब आप लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं जो जजमेंट आया उसको?
देखिए, जो भी जजमेंट आया है वो हमें मान्य है। हम आम आदमी पार्टी की तरह नहीं है कि अगर जजमेंट हमारे फेवर में आए तो हाँ करें और ना आए तो कह दे कि जी केंद्र सरकार और मोदी जी और कोर्ट मिले हुए हैं। तो आम आदमी पार्टी का एक अपना नज़रिया है, हमें पूरी तरीके से जो जजमेंट है वो मान्य है और हम उसी तरीके से आज का चुनाव लड़ेंगे।
ठीक है, आंकड़े आपके फेवर में नहीं है, आम आदमी पार्टी के पास ब्रूट मेजोरिटी है। ऐसे में अब मेयरल चुनाव में कैंडिडेट के तौर पे जाने को लेकर कितना सही फैसला है?
देखिए, ना आम आदमी पार्टी के पास में ज़्यादा आंकड़े हैं, ना भारतीय जनता पार्टी के पास कम है। हर पार्षद का अपना वोट है जो उसके हाथ में है, वो किसे देना चाहता है। यदि उसको लगता है कि दिल्ली की बेहतरी के लिए मुझे ए पर्सन को वोट देना है तो वो ए को देगा, उसको बी को देना है तो बी को देगा।
क्रॉस वोटिंग हो सकता है, आप कह रही हैं।
देखिए, क्रॉस वोटिंग क्या होती है? अपना वोट देना है व्यक्ति को। और मैं ऐसे बहुत सारे पार्षदों को जानती हूँ जिन्हें ये बुरा लगता है। आम आदमी पार्टी के मुखिया जो पानी पी पी करके कोसते हैं प्रधानमंत्री जी को, क्या दिल्ली और देश ये नहीं जानते कि प्रधानमंत्री जी ने, केंद्र सरकार ने दिल्ली के लिए कितने काम किए हैं? कोविड जैसी महामारी से देश में से निकाल करके लेके आए हैं।
सवाल, ज्यादा कॉन्फिडेंस किस पोस्ट को लेकर, mayor, deputy mayor, standing committee?
सभी के लिए मुझे लगता है कि एक टीम के नाते पूरा का पूरा सिस्टम जीतेगा, तभी ढंग से काम हो पाएगा। Thank you.
करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थी रेखा गुप्ता, बीजेपी की मेयर कैंडिडेट हैं। नंबर्स नहीं है लेकिन फिर भी वो कॉन्फिडेंट हैं कि चुनाव के दौरान उनको समर्थन मिलेगा।